शुरुआती दो मुकाबलों में मिली हार के बाद मुंबई इंडियंस का अब कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ मुकाबला खेला जाएगा। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ मुंबई इंडियंस की प्लेइंग XI क्या होगी। इसके अलावा आपको बताएंगे कि मुंबई इंडियंस की टीम में क्या क्या बदलाव हो सकते हैं। वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको लगता है कि मुंबई इंडियंस IPL 2022 का खिताब जीतेगी तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। IPL 2022 से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। मुंबई इंडियंस का प्रदर्शन IPL 2022 में काफ़ी निराशाजनक रहा है। शुरुआती दोनों ही मुकाबलों में मुंबई इंडियंस को हार का सामना करना पड़ा है। मुंबई इंडियंस का अगला मुकाबला KKR के खिलाफ खेला जाएगा, जो कि 6 अप्रैल को होना है। KKR के खिलाफ मुंबई इंडियंस इस सीजन की पहली जीत की तलाश में होगी। अगर हम मुंबई इंडियंस की टीम की बात करें तो टीम में 4 बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं। अनमोल प्रीत सिंह की जगह Suryakumar Yadav की वापसी हो सकती है। Suryakumar Yadav शुरुआती दो मुकाबलों में नहीं खेल पाए थे। मध्य क्रम में टिम डेविड की जगह Dewald Brevis को शामिल किया जा सकता है। Dewald Brevis वही बल्लेबाज हैं जिन्हें जूनियर डिविलियर्स कहा जाता है। मध्य क्रम में Dewald Brevis के आने के बाद बल्लेबाजी को मजबूती मिलेगी। डैनियल सैम्स की जगह राइली मेरेडिथ को टीम में शामिल किया जा सकता है। मेरेडिथ एक बेहतरीन तेज गेंदबाज माने जाते हैं। बेसिल थम्पी का प्रदर्शन शुरुआती दो मुकाबलों में अच्छा नहीं रहा है। राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ उन्होंने एक ओवर में ही 26 रन खर्च कर दिए थे। बेसिल थम्पी की जगह टीम में जयदेव उनादकट को मौका दिया जा सकता है। जयदेव उनादकट को शुरुआती दोनों ही मुकाबलों में मौका नहीं मिला है। अगर हम KKR के खिलाफ मुंबई इंडियंस की प्लेइंग XI को देखें तो Rohit Sharma, Ishan Kishan, Suryakumar Yadav, Tilak Varma, Dewald Brevis, Kieron Pollard, M Ashwin, Jasprit Bumrah, Riley Meredith, Tymal Mills और जयदेव उनादकट को मौका दिया जा सकता है। आपको क्या लगता है, क्या मुंबई इंडियंस IPL 2022 का खिताब जीत पाएगी? आप अपनी राय नीचे कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें।